नमस्कार, nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
लकड़गंज पुलिस थाना अंतर्गत पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार की उपस्थिति में पाटनकर चौक स्थित बाल सुधार गृह के बच्चों के साथ होली व रंग पंचमी के चलते होली मिलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर लकड़गंज पुलिस थाने के समस्त कर्मचारी और अधिकारियों सहित पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, डी सी पी गजानन राजमाने विशेष रूप से उपस्थित रहे। इस दौरान पुलिस अधिकारियों ने इन बच्चों के साथ रंग खेलकर उन्हें भेंट स्वरूप उपहार भी दिए। इस दौरान पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों के परिजन भी विशेष रूप से उपस्थित रहे। बुधवार को शहीद दिवस के उपलक्ष्य में बीस महाराष्ट्रीय एन सी सी बटालियन से संलग्न इकसठ एन सी सी कैडेट्स तथा नबीरा महाविद्यालय काटोल के स्टाफ ने रक्तदान शिविर का आयोजन कर रक्तदान किया। एन सी सी छात्रों ने देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले महान क्रांतिकारी शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। Defence P R O wing commander Ratnakar Singh ने कहा कि सभी एन सी सी कैडेट्स और कॉलेज के शिक्षक शिक्षिकाओं तथा कर्मचारियों ने इस रक्तदान शिविर के सफल आयोजन के लिए योगदान दिया और कार्यक्रम के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूर्ण अनुशासन के साथ पालन किया गया। श्री सिद्धिविनायक सेवा ट्रस्ट द्वारा पूर्व महापौर संदीप जोशी के माध्यम से nagpur शहर के दो हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा प्रेक्षकों को the Kashmir files film दिखाई जा रही है। इसी संदर्भ में फिल्म के कलाकार एवं प्रख्यात अभिनेता पुनीत इस्सार nagpur पहुंचे। उन्होंने सीताबर्डी स्थित इटर्निटी मॉल के पी वी आर में चल रहे फिल्म के शो में भेंट दी। इस अवसर पर शो देखने आए दर्शकों ने मोबाइल फोन की फ्लैशलाइट जलाकर उनका अभिवादन किया। शिवसेना के शिव संपर्क अभियान का हवाला देकर संजय राउत nagpur आते हैं और बंद दरवाजे में चर्चा करते हैं। इससे बेहतर है कि वे मैदान में उतरे और यहाँ से चुनाव लड़े। यह बात विधायक कृष्णा खोपड़े ने कही। उन्होंने कहा कि राउत रवि भवन में बंद दरवाजे में कहते हैं कि खोपड़े की खोपड़ी फोड़ना है। ऐसा बोलने की बजाय उन्होंने पूर्व nagpur से चुनाव लड़ना चाहिए। भाजपा कार्यकर्ता निश्चित ही उन्हें उनकी असली जगह दिखा देंगे। यदि उनसे ऐसा नहीं हो पा रहा हो तो राज्य सरकार के किसी मंत्री को पूर्व nagpur से चुनाव लड़ने को कहे। हमारे कार्यकर्ता इसके लिए पूरी तरह से तैयार है। पीछे के दरवाजे से सभागार में जाने वालों ने ज़्यादा बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सिटी में शिवसेना का अस्तित्व क्या है यह सभी को पता है। मनपा चुनाव में जब भाजपा ने शिवसेना को अपने साथ जोड़ा तब कहीं उन्हें छः से सात सीटें मिली। जब से शिवसेना ने अकेले चुनाव लड़ने का कुबुद्धि वाला निर्णय लिया तब से दो से ज़्यादा सीटें नहीं मिल सकी है। ये तो इनका इतिहास है। अब संजय राउत nagpur में कौन सी मशाल जला लेंगे, इस आशय के विचार विधायक कृष्णा खोपड़े ने व्यक्त किए।
बुधवार को शिवसेना सांसद संजय राउत ने जिले की छह विधानसभा क्षेत्र के पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं के साथ संवाद साधा। कार्यकर्ताओं की शिकायतों से भी रूबरू हुए। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने उन्हें मजबूत बनाने के लिए जिले का पालकत्व स्वीकार करने की भी विनती की। साथ ही बताया कि उनका मुख्यमंत्री होने के बाद उन्हें लाभ नहीं मिल रहा है। जिला प्रमुख अपनी कुर्सी बचाने में लगे हैं, उनकी सुनने वाला कोई नहीं है। संवाद में शिवसैनिकों ने जिला प्रमुखों के खिलाफ खुलकर नाराजगी व्यक्त की। इस दौरान बताया गया कि जिले में बारह विधानसभा है, लेकिन पिछले चुनाव में युति के बाद भी सेना को एक भी सीट पर उम्मीदवारी नहीं मिली थी। रामटेक को छोड़कर अन्य किसी भी क्षेत्र से शिवसैनिक विधानसभा में नहीं पहुंचा। जिला परिषद में शिवसेना की हार हुई। यदि सांसद चुनकर आ सकते हैं तो विधानसभा में भी सेना को ध्यान केंद्रित करना होगा। विधानसभा क्षेत्र तय कर पदाधिकारियों को मुंबई से ताकत दी गई तो ग्रामीण की छह में से तीन सीटों पर विजय मिल सकती है। रामटेक के साथ ही कामठी, सावनेर सीट में भी आने वाले चुनाव में जीतने का अच्छा अवसर मिल सकता है, पदाधिकारियों ने कहा। बुधवार की दोपहर सीए रोड पर अतिक्रमणकारियों में खलबली मच गई, जब प्रवर्तन विभाग का दस्ता दलबल के साथ कार्रवाई के लिए वहां पहुंच गया। लकड़गंज जोन अंतर्गत दस्ते ने सेंट्रल एवेन्यू से कार्रवाई की शुरुआत की। दस्ते को देखते ही फुटपाथों पर मौजूद कई अतिक्रमणकारी ठेले लेकर भागने लगे। फुटपाथों पर दस्ता इनका सामान जब्त करने में जुटा रहा। आंबेडकर चौक तक कार्रवाई के दौरान दस्ते ने सड़क के दोनों ओर के फुटपाथों से कुल छब्बीस अतिक्रमणों का सफाया कर दिया। साथ ही दो ट्रक सामान भी जब्त किया। आंबेडकर चौक से दस्ता पारडी के पास एच बी टाउन पहुंचा, जहां से पावर हाउस के पास पहुंचते ही सड़क के किनारे खड़े नारियल पानी के दुकानदारों में सामान बचाने की होड़ लग गई। कार्रवाई में प्रवर्तन विभाग प्रमुख अशोक पाटिल, प्रवर्तन निरीक्षक संजय कामले के मार्गदर्शन में टीमों ने हिस्सा लिया। मनपा की ओर से मालगी नगर चौक और दिघोरी चौक पर कई बार कार्रवाई की गई। इसके बावजूद व्यापारिक परिसर होने के कारण यहां लगातार अतिक्रमण होता रहा है। कार्रवाई के बावजूद अतिक्रमण होने की भनक लगते ही बुधवार को दस्ता बीड़ीपेट से होते हुए मालगी नगर चौक पर पहुंच गया। चौराहे के चारों ओर नींबू पानी, नारियल पानी, फल और सब्जी आदि के ठेले लगे हुए थे। कांग्रेस से सात बार सांसद रह चुके पूर्व केंद्रीय मंत्री विलास मुत्तेमवार ने ऐसे लोगों को लताड़ लगाई है जो यह कह रहे हैं कि कांग्रेस कमजोर हो चुकी है और उसका कोई जनाधार नहीं रहा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ही देश की एकमात्र पार्टी है जिसने देश की स्वतंत्रता से लेकर विकास तक में सबसे अधिक और अहम भूमिका निभाई है। कांग्रेस लोगों के मन में बसी है और लोगों के दिल में है। पार्टी कभी कमजोर नहीं थी, न है और न ही रहेगी। मुत्तेमवार ने कहा कि देश में कांग्रेस ही एकमात्र लोकतांत्रिक पार्टी है। उन्होंने जी ट्वेंटी थ्री नेताओं के संदर्भ में कहा कि वह एक समूह है, सबको अपने विचार रखने की आज़ादी है, लेकिन इसके साथ ही उन्हें यह भी साबित करना चाहिए कि उनकी ज़मीनी पकड़ भी कितनी है। उन्होंने कहा कि विपक्षी पार्टियों में कितना लोकतंत्र बचा है यह बताए, वहाँ तो किसी को मुंह खुलने की इजाज़त तक नहीं है। हर राजनीतिक पार्टी में उतार चढ़ाव का समय आता है, लेकिन एकजुटता के साथ नेतृत्व में भरोसा रखते हुए अगर साथ चले और संकटों का सामना करे तो दिन पलटने में देर नहीं लगती।
ई डी ने मुख्यमंत्री uddhav thackeray के साले श्रीधर पाटनकर पर कार्रवाई करते हुए उनकी संपत्ति जब्त की है। इस कार्रवाई को ठाकरे परिवार पर बड़ा झटका माना जा रहा है। इसे लेकर संजय राउत ने प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि भाजपा के लोग उन्हें मिले संस्कारों के अनुसार काम करते हैं। उन्होंने चुनौती देते हुए कहा कि भाजपा आघाड़ी सरकार गिराकर तो दिखाए। वे बुधवार को nagpur में मीडिया से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हम किसी के दबाव में नहीं है। जांच एजेंसियों के माध्यम से बदले की राजनीति की जा रही है। भाजपा केंद्रीय जांच एजेंसियों का इस्तेमाल एक हथियार की तरह कर रही है। जांच एजेंसियां विशेषतः बंगाल और maharashtra में अधिक सक्रिय है। उन्हें जो करना है करने दिया जाए। उन्होंने सवाल किया कि क्या भाजपा में हिमालय से साधु संत आकर बैठे हैं? भाजपा के नेता nagpur के उड़ान पुल के नीचे कटोरा लेकर भीख मांगने बैठे हैं क्या? जैसे उनके संस्कार है वे वैसे ही बोलते हैं। उन्होंने maharashtra में जैसी स्थिति निर्माण की है उस पर उन्हें शर्म आनी चाहिए। राउत ने कहा कि केंद्रीय जांच एजेंसियों को जो कार्रवाई करना है करे, हम सही समय पर इसका उत्तर देंगे। देश की आज़ादी के लिए अंग्रेजों के खिलाफ जंग का आह्वान कर स्वयं के प्राणों की आहुति देने वाले वीर क्रांतिकारी शहीद भगत सिंह, सुखदेव व राजगुरु के बलिदान दिवस के उपलक्ष्य में nagpur महानगर पालिका की ओर से सिविल लाइन स्थित मुख्यालय में अपर आयुक्त दीपक कुमार मीना के नेतृत्व में अधिकारियों व कर्मचारियों ने शहीदों को नमन किया और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। शहीद दिन के उपलक्ष्य में विभागीय आयुक्त कार्यालय में बुधवार को देश के अमर शहीद भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव को नमन किया गया। उपायुक्त चंद्रभान पराते ने उनकी तस्वीरों पर पुष्पहार अर्पण कर विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर उपायुक्त रेशमा माली, सहायक आयुक्त हरीश भामरे, तहसीलदार रविंद्र भांडारकर आदि अधिकारी तथा कर्मचारीगण उपस्थित थे।
अपनी बिगड़ी आर्थिक स्थिति को सुधारने के प्रयास में महावितरण बकायेदारों से बिजली बिल का बकाया वसूली के लिए अभियान चला रही है। उसके इस अभियान को जिले के किसानों का अच्छा साथ मिला है। ऊर्जा मंत्री ने किसानों की बिजली आपूर्ति खंडित नहीं करने का स्पष्ट आदेश जारी किया है। बावजूद इसके बीते छह दिनों में ही किसानों ने तीन करोड़ अट्ठावन लाख रुपए का बकाया जमा किया है। महावितरण द्वारा बताया गया कि किसानों पर ही पैंतालीस हजार करोड़ रुपयों से अधिक बकाया हो गया है, जिसके चलते कंपनी को अपने करीब तीन करोड़ ग्राहकों को सर्वोत्तम सेवा देने में अड़चन का सामना करना पड़ रहा है। बकायेदार किसानों के लिए कृषि पंप कनेक्शन योजना घोषित की गई थी, लेकिन उसमें सहभागी न हुए ग्राहकों के पास अनेक वर्षों से करोड़ों रुपए बकाया है। ऐसे ग्राहकों का बिजली कनेक्शन काटने के अलावा कोई चारा नहीं था। लेकिन ऊर्जा मंत्री ने पंद्रह मार्च को आगे के तीन महीने तक किसी भी किसान की बिजली नहीं काटने का आदेश दिया था। ऊर्जा मंत्री ने किसानों से बकाया जमा कर सहयोग करने की अपील भी की थी, जिसके चलते सोलह से बाईस मार्च तक छह दिनों में nagpur प्रमंडल में एक हजार चार सौ चौवालीस बकायेदार किसानों ने तीन करोड़ अट्ठावन लाख रुपए जमा किए हैं।
एस टी बसों से सफर करने वाले यात्री इसलिए परेशान हैं क्योंकि एस टी बस स्टैंड से बसें तभी अपने गंतव्य के लिए रवाना होती है जब सीट फुल हो जाती है। मतलब जब तक बस की सभी सीटों के टिकट नहीं बिकेंगे तब तक बस नहीं चलती है। इस मामले में एस टी महामंडल के अधिकारियों का कहना है कि कंडक्टरों की कमी के कारण इस तरह की समस्या आ रही है, लेकिन इसे जल्द से जल्द हल कर लिया जाएगा। महामंडल कर्मचारियों की व्यवस्था करने के लिए प्रयास कर रहा है। जो कर्मचारी काम पर नहीं लौट रहे हैं उनकी जगह निजी कंपनी के कर्मचारियों की संख्या बढ़ाने पर मंथन चल रहा है। बता दें कि इस समय शहर का तापमान चालीस डिग्री के आसपास चल रहा है। दिन के समय एस टी बस स्टैंड पर लोगों को गर्मी के कारण बस के चलने का इंतजार करना भारी पड़ रहा है। बस स्टैंड पर भीड़ के साथ पीने के पानी की व्यवस्था भी ठीक नहीं है। पानी की टंकी के पास गंदगी होने के कारण लोगों को दुकान से पानी खरीदकर पीना पड़ रहा है। यहाँ भी उनको ब्रांडेड की कीमतों में लोकल कंपनियों के पानी की बोतल थमाई जा रही है। अतिक्रमण के नाम पर फुटपाथ दुकानदारों और सब्जी विक्रेताओं के खिलाफ हो रही कार्रवाई तथा हॉकर्स जोन में जगह उपलब्ध कराने की मांग को लेकर सब्जी व फल, मटन, चिकन, मछली, चाय, पान के विक्रेता फुटपाथ दुकानदार संस्था की ओर से टाउन वेडिंग कमेटी को ज्ञापन सौंपा गया था। ज्ञापन पर निर्णय नहीं लिए जाने पर हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई। इस पर जल्द निर्णय लेने के आदेश कमेटी को देने का अनुरोध अदालत ने किया था। सुनवाई के बाद न्यायाधीश ए एस चांदुरकर और न्यायाधीश जावलकर ने दो सप्ताह के भीतर छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के पत्राचार के अनुसार टाउन वेडिंग कमेटी के गठन की घोषणा करने के आदेश राज्य सरकार के नगर विकास विभाग को दिए। याचिकाकर्ता की ओर से अधिवक्ता मोहम्मद अतीक, सरकार की ओर से अधिवक्ता अधिवक्ता एन एच जयपुरकर और मनपा की ओर से अधिवक्ता जयमिनी कासट ने पैरवी की। सुनवाई के दौरान सरकारी पक्ष की ओर से पैरवी कर रहे सहायक सरकारी वकील ने कहा कि राज्य सरकार की ओर से नोटिफिकेशन जारी करने के संदर्भ में अब तक कोई जानकारी उपलब्ध नहीं कराई है। सटीक जानकारी का इंतजार है। जानकारी प्राप्त होते ही शपथ पत्र पेश किया जा सकेगा। आर्थिक वर्ष खत्म होने के लिए अब केवल आठ दिन का समय बचा हुआ है, जिसमें संपत्ति कर से प्रस्तावित आय प्राप्त करने के लिए अब प्रत्येक जोनल कार्यालयों की ओर से संपत्ति कर वसूली के लिए विशेष अभियान शुरू किया गया। मंगलवार को लक्ष्मीनगर जोन की ओर से वसूली अभियान में चेंज भवन में तिरपन ओपन प्लॉट की जब्ती को अंजाम दिया गया। बताया जाता है कि नियमों के अनुसार इन ओपन प्लॉट के मालिकों को जोनल कार्यालय की ओर से पहले ही नोटिस जारी किया गया। लंबे समय से डिमांड जारी होने तथा बकाया टैक्स भरने के लिए पर्याप्त समय देने के बावजूद अब तक बकाया अदा नहीं किया गया, जिसे जब्ती वारंट जारी कर कार्रवाई की गई। बताया जाता है कि इन भूखंड धारकों पर वर्ष दो हज़ार चौदह से संपत्ति कर का बकाया चल रहा है। वर्ष दो हज़ार बाईस को लेकर जारी डिमांड के अनुसार सभी भूखंड धारकों को मिलाकर कुल सैंतीस लाख पच्चीस हजार रुपए का बकाया है। मनपा की ओर से नियमों के अनुसार कार्रवाई पूरी की गई। जब्ती के बावजूद बकाया कर अदा करने के लिए संपत्ति धारकों को कुछ समय दिया गया है। यदि इस समय अवधि में बकाया नहीं किया गया तो संपत्तियों की नीलामी की जाएगी।
मनपा द्वारा शहर के अलग अलग हिस्सों में स्थित अधिकृत बाजारों में कमरे आवंटित किए गए हैं। वर्षों पूर्व लीज पर दिए गए बाजारों का किराया पहले काफी कम रहा है। तीन वर्ष पूर्व राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार इन लीज धारकों पर रेडी रेकनर के आधार पर लीज रेंट लगाया गया। इसका भले ही कुछ समय तक विरोध रहा हो, लेकिन अंततः अब रेडी रेकनर के आधार पर ही लीज रेंट का निर्धारण हो रहा है। इस तरह से कई लीज धारकों पर लाखों रुपए का बकाया निकल रहा है। मनपा की तिजोरी भरने तथा लीज धारकों को भी कुछ राहत प्रदान करने के उद्देश्य से मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने लाइसेंस धारक दुकानदारों के लिए अभय योजना की घोषणा की। इसके तहत इकतीस मार्च तक एक मुश्त लीज रेंट अदा किया गया तो जुर्माना की राशि में छूट दी जाएगी। सूत्रों के अनुसार शहर के अलग अलग हिस्सों में मनपा के लगभग चौसठ अधिकृत बाजार है, जिसमें पाँच हजार पाँच सौ दुकानदारों को लीज पर कमरे आवंटित किए गए हैं। कई बाजारों में मूल लीज धारक की ओर से दूसरों को कमरे अधिक किराए पर दिए गए हैं। नियमों के अनुसार दूसरों को दुकान देने से पहले मनपा से अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना अनिवार्य है। महानगर पालिकाओं में आम चुनाव को लेकर जारी तीन सदस्यीय प्रभाग रचना राज्य सरकार ने रद्द कर दी है। अब निकट भविष्य में नई प्रभाग रचना को लेकर राज्य सरकार घोषणा करेगी। अतः मनपा के चुनाव वार्ड पद्धति या फिर दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति से कराने की मांग राष्ट्रवादी कांग्रेस ने की है। इस संदर्भ में मुख्यमंत्री uddhav thackeray, उप मुख्यमंत्री अजित पवार और मंत्री छगन भुजबल के नाम मनपा आयुक्त को ज्ञापन सौंपा गया है। शिष्टमंडल में ओ बी सी विभाग के प्रदेश अध्यक्ष ईश्वर बालबुथे, सुहास उभे, शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे, श्रीकांत शिवणकर, अशोक काटले, विशाल खांडेकर, महेंद्र भांगे, नितिन देशमुख, अनिल ठाकरे, बापू चरडे, प्रशांत बनकर, विजय गजभिये आदि पदाधिकारी शामिल थे। पदाधिकारियों का मानना था कि भारतीय संविधान के अनुसार सामान्य महिला और पुरुषों को स्थानीय चुनाव लड़ने का अधिकार प्राप्त है, किंतु बड़े प्रभागों की रचना होने के बाद बड़े प्रभागों में चुनाव लड़ पाना आर्थिक कमजोर लोगों के लिए असंभव रहता है। बहुसदस्यीय प्रभाग रचना होने से सामान्य व्यक्ति के अधिकारों का एक तरह से हनन होता है। आर्थिक दुर्बल वर्ग के साथ होने वाले इस अन्याय का विकल्प एक सदस्यीय वार्ड पद्धति या फिर दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति हो सकती है। पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने वैनगंगा नदी के प्रदूषण को रोकने के लिए उपाय करने के निर्देश दिए हैं। तदनुसार संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने सभी सरकारी एजेंसियों को लघु और दीर्घकालिक उपायों के लिए तुरंत कार्य योजना प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। वे संभागायुक्त कार्यालय के सभागार में आयोजित समीक्षा बैठक में बोल रही थी। बैठक में nagpur जिला कलेक्टर आर विमला, भंडारा जिला कलेक्टर संदीप कदम, nagpur मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, nagpur जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, भंडारा जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी विनय मुन, nagpur सुधार प्रन्यास के सभापति मनोज कुमार सूर्यवंशी, उपायुक्त गोसी खुर्द आशा पठान, maharashtra प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के क्षेत्रीय अधिकारी अशोक कारे, उप क्षेत्रीय अधिकारी आनंद कटोले के साथ साथ nagpur और भंडारा जिले की नगर परिषदों के तमाम मुख्य अधिकारी, जल संसाधन विभाग और अन्य विभाग प्रमुख उपस्थित थे। बैठक में maharashtra प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एम पी सी बी के अधिकारियों ने नाग नदी, पीली नदी, कन्हान नदी और वैनगंगा नदी में प्रदूषण पर विस्तृत जानकारी प्रस्तुत की।
सुदर्शन प्रीमियर टेनिस बॉल महिला क्रिकेट क्लब की ओर से बेजनबाग मैदान nagpur पर आयोजित vidarbha स्तरीय महिला ओपन क्रिकेट टेनिस बॉल स्पर्धा में राहुल महिला क्रिकेट क्लब nagpur ने प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है। राहुल महिला क्रिकेट क्लब विजेता पद के लिए ओंकार लाल सिंधु हाईस्कूल जरीपटका nagpur की छात्रा कुमारी निधि धीरज समुद्रे ने बहुत अच्छे शानदार खेल का प्रदर्शन करके राहुल क्रिकेट क्लब को जीत दिलाई। निधि समुद्रे को प्लेयर ऑफ the series के अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब उज्जैन मध्य प्रदेश में होने वाले राष्ट्रीय महिला टेनिस क्रिकेट बॉल स्पर्धा के लिए vidarbha महिला क्रिकेट टेनिस बॉल टीम ने निधि समुद्रे का चयन किया गया है। निधि समुद्रे के शानदार खेल प्रदर्शन पर सिंधु एजुकेशन सोसाइटी के अध्यक्ष व ओंकार लाल हाई स्कूल के प्राचार्य विनाजी बजाज, सिंधु एजुकेशन सोसाइटी की कोषाध्यक्ष व Mahatma Gandhi centennial Sindhu high school के प्राचार्य कुमारी डिम्पी बजाज ने निधि समुद्रे को शील्ड तथा पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया। इस अवसर पर पर्यवेक्षक सुदाम राखड़े, आरती रतवाणी, अर्चना हिवसे, विनीता बहिलानी, नंदलाल संतवाणी उपस्थित थे। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में विशेष असेंबली आयोजित कर शहीद भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दी गई। जरा याद करो कुर्बानी थीम पर स्कूली विद्यार्थियों ने देशभक्ति से ओतप्रोत समूह गीत प्रस्तुत कर शहीदों को नमन किया। आजादी के लिए मात्र तेईस साल की उम्र में फांसी पर झूलने वाले भगत सिंह इंकलाब जिंदाबाद और साम्राज्यवाद मुर्दाबाद के नारे लगाते थे। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को लाहौर सेंट्रल जेल में शहीद भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी हुई थी। प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने संबोधित करते हुए कहा कि भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु ने जो मिसाल कायम की वो सदियों तक लोगों को याद रहेगी। युवा पीढ़ी के लिए वे सच्चे आदर्श है। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना की। राज्य सरकार की ओर से कोवैक्सीन और कोविशील्ड टीके का पर्याप्त स्टॉक प्राप्त होने के कारण अठारह प्लस और पैंतालीस प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर आज शाम के चार बजे तक होने वाला है। इस आयु वर्ग के नागरिकों को कोविशील्ड का टीका निःशुल्क दिया जाएगा। मनपा की ओर से बड़े पैमाने पर नागरिकों को टीका लगवाने का आह्वान किया जा रहा है। पहला डोज, दूसरा डोज और इसी तरह पात्र नागरिकों के लिए बूस्टर डोज लेने के लिए टीके पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। इसी तरह पंद्रह प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन टीके का स्टॉक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो चुका है। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से पंजीकरण किया जा सकता है। ये जानकारी मनपा के स्वास्थ्य विभाग की ओर से दी गई है। इसी तरह ग्लोबल मॉल बर्डी में ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी सभी नागरिकों के लिए टीकाकरण सुबह दस बजे से शाम के चार बजे तक किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बहिरवार ने दी है।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।